Hello friends and welcome back to another video और दोस्तो आज आपसे बात करेंगे एक और new feature के बारे में जो कि दोस्तो आप सब लोग को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है जैसे कि दोस्तो आप सब लोग जानते हैं हमारे phones के अंदर बहुत से ऐसे apps होते हैं जिनके बारे में हमें पता नहीं होता है कि वो background में कौन सी permission यूज कर रहे हैं कई सारे ऐसे apps होते हैं जो कि background में अपने आप चलते हैं और आपके phone का जो data यूज करते हैं और आप PUBG वागरा खेल ले होते हैं उस समय जो pain है वो काफी 900 से भी उपर चली जाती है तो यह सब apps की वज़े से ही होता है तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर मैं आपको एक new feature के बारे में बता हुआ जिससे दोस्तों आप अपने phone को पूरी तरह से security मतलब उसकी काफी बढ़ा सकते हैं और यह एक ऐसा feature है जो आपने अभी तक यूज नहीं कर रहा होगा इसके अंदर दोस्तों आप सारी permission को पूरी तरह से check कर सकते हैं कौन सा app आपकी कौन सी permission को यूज कर रहा है जानना जाते हैं इस amazing feature के बार में तो वीडियो को पूरा देगेगा launcher कुछ और features को यूज करना चाते हैं तो सभी वीडियो का link description में दे रखा है जा करके आप देख लीजेगा तो भाई इस नए feature को enable करने के लिए आपको अपने phone का security app को अपग्रेट करना पड़ेगा security app को दोस्तों MIU 12 वाला security app जिसकी वीडियो मैंने already बना रखी है जो कि काफी साय लोगो यह नहीं पता होता कि कौन सा अप ऐसा है कि जो background में data यूज कर रहा है क्योंकि दोस्तों आप लोग देखेंगे कई बार जो permission आप नहीं देते हैं वो अपने आप apps permission को भी allow करवा लेते हैं और यह है वो security app जो कि आपको upgrade करना अभी फिलाल अपने phone के अंदर तो आप पक्का इसे upgrade कर लिजेगा तब ही आप इस नए feature को पा सकते हैं जो कि एक shortcut application है security एप को upgrade कर लिजिएगा जरूर से जरूर इसके अंदर दोस्तों आपको जब open करने के बाद यहां पे आपको security app को ही इसके अंदर search करना है तो S से जो आप यहाँ पर नाम्स को देख रहे हैं, जो कि Apps को देख रहे हैं, तो उसको आपको सर्च करना है, देखें, यहाँ पर Security आप आपको दिख जाएगा, इसमें क्लिक करने के बाद, अब आपको यहाँ पर P वाले section पर जाना है, P वाले section में पहला आएगा privacy दूसरा तो पहले में दोस्तों आपको दिखेगा new security app का intro की किस तरह से आप इसमें आपको नए feature मिलते हैं, दूसरी बार अगर आप यहाँ पर दूसरे वाले section पर आपको क्लिक करना है, जो की नीचे दे रखा है, इसके आपको यहाँ पर इस तरह की एक new window देखने को मिलेगी, और यह देखें, यहाँ पर आपको location की permission, context की permission, recording की permission, आपको इसमें सारी permission दिखा देगा, वो भी statics के साथ, all apps में अगर आप जाएंगे, यहाँ पर किसी app का behavior है, तो वो भी यह चेक करा देगा, बट अभी कोई भी नहीं है, मेरे phone के अंदर, इसके अलाबा, यहाँ पर आप देखते हैं, तो सबसे पर आपको permission notification को allow करवाना पड़ेगा, यह कह रहा है कि कोई भी अगर ऐसा app है, जो कि आपके feature या फिर location को use कर रहा है, या फिर कुछ भी कर रहा है, तो यह security alert कर देगा, और आपको एक notification आ जाएगा, top left में, तो यह देखें, यह आँ से आप इस तरह permission को check कर सकते हैं, all permission में जब आप click करेंगा, तो यह आपको बताएगा, कितनी आप ऐसी permission है, जो कि lock screen पर आपको show कर सकते हैं, या निकि notification वगएरा, या फिर कुछ भी, तो यह सब आपको check करा देगा, कितनी ऐसी permission है, जो कि home screen पर shortcut बनवा सकती है, तो यह सारी permission आपको यह च install नहीं कर देते, जब तक आप इसको यहां से disable ना करें, फिर आपको display over other apps, मतलब यह वो permission है, जो किसी app को work करना है, या फिर उसको नहीं work करने पर depend करता है, तो यह बहुत important permission है, इनको भी आप यहां से पूरी तरह से check कर सकते हैं, तो make sure कि दोस्तों आपको इन permission से आप अप